Hello everyone, Aman Upadhyay this side and I am a digital networker. बहुत सारे affiliate marketing में लोग स्टार्ट करते हैं और जो बिगिनर होते हैं उनका एक बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आता है कि सर मुझे पाँच दिन हो गए affiliate marketing स्टार्ट किए हो गए, सर मुझे दस दिन हो गए, सर मुझे एक महीना हो गया, सर मुझे दो महीने हो गए, मैंने एक रुपये नहीं कमाया affiliate marketing से, मुझे एक रुपये की अर्निंग नहीं हो रही, मेरे पास कोई लोग नहीं आ रहा, मैं कहाँ से लोग लेकर आऊँ, मुझे पास कोई सेल नहीं आ रही, मैं अपनी पहली सेल कैसे निकालूँ, सर मेरे एक भी सेल नहीं आ रही, आप मुझे अपनी सेल दे दो, मैं आपको पैसे दे दूँगा। ऐसे इस तरीके की बातें करते हैं कई बिगनर कि आपके पास कोई जवाब नहीं होता कि किस तरीके से करना है। और अगर आपकी भी ये प्रॉब्लम है तो यार ये वीडियो आपके लिए है। और अगर आपने अभी affiliate marketing स्टार्ट करी है रिसेंटली और आप अगर आप डायरेक्ट इस वीडियो पे आए हो तो यार बहुत लकी हो आप। इतनी गारंटी देता हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि आपको क्या-क्या काम करना है और किस किस प्रोसेस पे आपको काम करना है। और अगर आप उस प्रोसेस पे काम करना स्टार्ट करते हो तो यार इतनी गारंटी है कि आपकी पहली सेल बहुत जल्दी आने वाली है और आपकी अर्निंग बहुत तेज़ी से यहाँ से बढ़ने वाली है, राइट। और यार ये चीज़ बोलूँगा कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, काफ़ी मतलब अपना पूरा एक्सपीरियंस बता रहा हूँ मैं। हो सकता है वीडियो अनलिस्टेड मैं कर दूँ क्योंकि यार इसमें जो कंटेंट है वो कंटेंट लोग पैसे दे के बताते हैं, राइट। तो मैं जो भी है वो आपको पूरा प्रॉपर बता रहा हूँ। तो यार इस वीडियो को अपनी कम्युनिटी में रखना, आपकी टीम के साथ शेयर करना, जो भी हमारे मेंबर हैं, जो भी हमारे पार्टिसिपेंट हैं, जो भी हमारे लीडर्स हैं, आप उनमें इसको शेयर करो, क्योंकि थर्ड प्रोस्पेक्ट तक पहुँचे इससे अच्छा है कि आप उसका फ़ायदा उठाओ, राइट। क्योंकि ज़्यादातर लोग फ्री की चीज़ की वैल्यू करते नहीं है। सर अगर आपकी भी एक क्वेश्चन है कि लीड नहीं निकल रही, मेरी एक रुपये की अर्निंग नहीं हो रही, मैं क्या करूं, तो कुछ चीज़ें बताऊंगा, उन पर काम करना स्टार्ट कर देना। यार सबसे पहले तो बता दूं मैं कौन हूँ, यार बता दूं, देखो मैंने भी affiliate marketing स्टार्ट करी, मुझे ज़्यादा समय ज़्यादा समय नहीं हुआ affiliate marketing करे, मुझे दो ही महीने हुए affiliate marketing करते हुए अभी, और दो महीने में मैं अप्रॉक्स एक लाख समथिंग की अर्निंग कर चुका हूँ, राइट। और अगर किसी को प्रूफ जानना है तो यार आप मुझे व्हाट्सअप कर दीजिएगा, मैं आपको वहाँ पे बता दूंगा। बट ट्रस्ट रखना बहुत इंपॉर्टेंट है आपको कि आप किसके साथ स्टार्ट कर रहे हो affiliate marketing. तो कुछ चीज़ें मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, उनको आपको बहुत ध्यान से समझना है, और अगर आप उन चीज़ों पर काम करना स्टार्ट करते हो तो आपको सिर्फ एक सेल नहीं मिलेगी, आपको इतनी सेल मिलने वाली है कि आप खुद बोलोगे कि सर मेरे को ये नॉलेज बहुत काम आई है। आपकी टीम भी ग्रो करेगी, आप भी ग्रो करोगे, ठीक है। तो यार वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और एंड तक देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। अब देखो सबसे पहला तो आता है जो आपको सब बोलते होंगे, वो आता है माइंडसेट। अब माइंडसेट किस प्रकार से मैं आपको बता देता हूँ। ज़्यादातर लोग जब affiliate marketing स्टार्ट करते हैं तो उनका माइंडसेट क्या रहता है कि यार जो मैंने दो हज़ार रुपये का प्रोडक्ट परचेस करा है, जो मैंने दो हज़ार रुपये के स्टार्ट करा है affiliate marketing को, मैं इसको किस तरीके से मेरे पास ये दो हज़ार रुपये निकल जाए, मतलब मैंने जो खरीदा मेरे पास दो वो निकल जाए और मुझे कुछ भी नहीं करना। इतना चिंदी माइंडसेट लेके स्टार्ट करते हैं कई लोग कि वो एक रुपये भी नहीं कमा पाते। तो यार अगर आप डेस्परेटली पैसों के पीछे भाग रहे हो तो ऐसे नहीं चलने वाला। बाय the way मैं ये नहीं कह रहा कि आप गलत हो। सबसे पहले तो यार कॉन्ग्रेचुलेशंस आपको कि आपने डिसीजन लिया, आपने कम से कम वो दो हज़ार लगा के डिसीजन लिया कि आप अपना भी एक बिजनेस कर पाओ, राइट। तो इसका सिंपल सा मतलब है आप एक ड्रीमर हो, क्योंकि सत्तर से अस्सी परसेंट लोग तो यार ये डिसीजन भी नहीं ले पाते, राइट। तो यार ये सबसे अच्छी चीज़ है कि आपने डिसीजन लिया, राइट।
अब हमें क्या करना है, देखो सबसे पहले तो एक आपने प्रोडक्ट परचेज करा है, है ना। दूसरी चीज़ अगर मैं आपको बताऊं यार कि आज के टाइम पे दस हज़ार रुपये में एक चाय का टपरा खुलता है, तो आपको तो दो हज़ार रुपये में एक प्रॉपर बिजनेस स्टार्ट करा हुआ मिल रहा है, राइट। सबसे पहले तो आपको ये चीज़ समझनी है। दूसरी चीज़, आपने पे किस चीज़ के लिए करा ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने पे किस चीज़ के लिए करा, आपने कोर्स के लिए पे करा, राइट। जो भी आपको कोर्स प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, अगर आप हमारे साथ हो तो आपको सिल्वर पैकेज में दो कोर्सेज मिल रहे हैं, है ना। और अगर आप दोनों कोर्सेज को नहीं देख रहे हो तो आप कैसे कर पाओगे फिर। और उनसे मैं बोलता भी हूँ कि आपको सीखना चालू करना है, आप कोर्स को देखना चालू करो, तो बोलते हैं हाँ मैंने देख लिया। मेरे भाई देखना नहीं है, आपको सीखना है। आपको पहले देखना है, आपको नोट्स बनाने हैं, नोट्स को इम्प्लीमेंट करना है, इम्प्लीमेंट करके जब रिजल्ट्स आएंगे तब आप स्टार्ट करोगे। तो आपका एक जो माइंडसेट होना चाहिए इनिशियल एज में, वो लर्निंग माइंडसेट होना चाहिए। और किस प्रकार से, मैं आपको थोड़ा और क्लैरिफाई कर देता हूँ। देखो थोड़ी सी ये वीडियो हो सकता है आपको बोरिंग लगे, बट यार अगेन मैं कह रहा हूँ जो चीज़ें बता रहा हूँ ना वो आपको लोग पैसा दे के बताएंगे, आपको पैसे देने पड़ेंगे चीज़ें बताने के, तो वीडियो को बहुत गौर से सुनना, है ना। अब माइंडसेट किस प्रकार से, आपको सबसे पहले कुछ चीज़ें समझना है कि देखो अगर आपकी जिस भी आप affiliate marketing कंपनी में हो, अगर आप हमारी affiliate marketing कंपनी में हो, तो आपको ये समझना है कि जो भी टॉप अर्नर है वो टॉप अर्नर क्यों है, क्योंकि उन्होंने उतनी मेहनत करी है, उस लेवल की मेहनत उन्होंने ऑलरेडी करी है, राइट। मैं ऑल, ऑल भी और भी एफिलिएट प्रोग्राम करता हूँ, सो वही बता रहा हूँ मैं, तो उन्होंने उस लेवल की मेहनत करी है। तो आपको पहले समझना है कि यार मुझे उस पैसा, अगर आपको एक लाख कमाना है तो आपको एक लाख वाला पर्सन बनना पड़ेगा, राइट। अगर आपको अपना, अगर आपको देखना है कि आपकी वैल्यू क्या है अभी, तो आप अपना अभी बैंक बैलेंस देखो और जितना आपका बैंक बैलेंस है अभी आपकी उतनी वैल्यू है। अगर आपको अपनी बैंक बैलेंस बढ़ाना है तो आपको अपनी वैल्यू बढ़ानी पड़ेगी, राइट। तो आपका माइंडसेट ये होना चाहिए कि मुझे, मैंने अभी affiliate marketing स्टार्ट करी है, पहले मैं affiliate marketing के बारे में नॉलेज लूँगा, क्या होती है, कैसे वर्क करती है, क्या-क्या करना पड़ता है, किन-किन चीज़ों की हमें ज़रूरत है। तो सबसे मैं, सबसे पहले मेरा माइंडसेट जो रहेगा वो रहेगा लर्निंग माइंडसेट। और अगर आप सीख के कोई चीज़ करते हो तो यार बहुत आप अच्छे से उस चीज़ों को कर सकते हो। अब कई लोग मुझे मैसेज करते हैं कि सर आपने 25 दिन में 30,000 कमा लिए थे affiliate marketing से, आपने 25 डेज में 30,000 अर्न कर लिए थे, सर मुझे भी 25 दिन में अर्न करना है। देखो मैं ये नहीं कह रहा कि आप 25 दिन में 30,000 नहीं अर्न कर सकते, मैं तो कहता हूँ आप एक दिन में अर्न कर सकते हो, आप एक दिन में 30,000 अर्न कर सकते हो, इनफैक्ट आप 3 लाख तक अर्न कर सकते हो। बट बात यह है कि अगर मैंने 25 दिन में 30,000 रुपये उससे अर्न करे हैं तो उससे पहले मेरा जो एक्सपीरियंस है वो स्ट्रगलिंग एज रही है, मैंने वहाँ पे काफ़ी मेहनत करी है उस सेक्टर में, राइट। पर वो जो मेहनत है उस मेहनत का परिणाम ये रहा है कि मैं यहाँ से पैसे निकाल पा रहा हूँ। क्यों? क्योंकि मुझे पता है कैसे काम करना है, मुझे पता है लोगों से कैसे बात करनी है, कैसे सेल्स निकालनी होती है, राइट। तो आप एकदम सामने वाले के रिजल्ट देख के ये एक्सपेक्ट मत करो कि आपके रिजल्ट क्यों नहीं आ रहे। देखो सबका अपना अपना टाइम होता है, टाइम लाना पड़ता है। टाइम लाते कैसे हैं? सीख के, मेहनत करके, क्योंकि कुछ भी फ्री में नहीं मिलता है, राइट। तो अगर आप मेहनत करोगे तो आप 25 दिन में क्या, आप 10 दिन में 30,000 अर्न कर लोगे, ठीक है। आपको कुछ आपके अपलाइन गाइड करते होंगे।
तो आपको उनकी भी सुनना है। अब कई लोग ये भी करते हैं कि यार वो अपनी अपलाइन की सुनते ही नहीं है, वो सिर्फ उनको ये कोसते रहते हैं कि भाई इसने मुझे ज्वाइन करा दिया और ये सिर्फ अपनी लीड्स निकालने के लिए लगा हुआ है और ये कुछ भी नहीं करता। तो हाँ, मैं ये बोलता हूँ कि कई लोग ज्वाइन करा के सिर्फ लीड्स के पीछे पड़े रहते हैं कि मेरी लीड्स निकल जाए, हो गया काम। बट आपको उसको तब भी थैंकफुल रहना है उसके लिए, क्योंकि वो आपको इतनी सुंदर इंडस्ट्री में लेकर आया है। आपको ये चीज़ समझनी है कि आपको वो इतनी अच्छी इंडस्ट्री में लेकर आया है और आपको वो लर्निंग प्रोवाइड करवा रहा है, राइट। तो आपका जो माइंडसेट होना चाहिए वो थोड़ा कुछ इस प्रकार से होना चाहिए कि मुझे अभी सीखना है, मैं पहले सीखूंगा, मैं पहले नॉलेज ले लूँ, फिर मैं उसको स्टार्ट करूँगा इंप्लीमेंट करना, फिर उससे मुझे जो धीरे धीरे रिजल्ट आएंगे उससे मेरी सेल्स निकलेगी, है ना। सबसे पहला क्या है, माइंडसेट। तो देखो माइंडसेट बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को आपको याद रखना है कि लर्निंग एटीट्यूड के साथ इसको करना है, आपको सीखते सीखते स्टार्ट करना। मैं तो यार ये कहता हूँ कि मैंने भी अभी तक नहीं सीखा, मैं अभी भी सीखता हूँ, मैं अभी भी हमारे कोर्सेज देखता हूँ, अभी जो रिसेंटली हमारे उसमें कोर्स ऐड हुआ है मैं वो भी देखता हूँ, राइट। तो सीखना तो पड़ेगा यार। अब जो दूसरी चीज़ मैं बता रहा हूँ, इस चीज़ पे भी आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, क्योंकि ये चीज़ अगर आप नहीं होती तो माइंडसेट भी कुछ काम नहीं करने वाला। जो सेकंड चीज़ है वो है बिलीव। आपको बिलीव कितना है, अब बिलीव किस चीज़ों पे, किन चीज़ों पे आपको ध्यान रखना है इनका भी। सबसे पहला बिलीव होना चाहिए आपको आपकी कंपनी पर, राइट, कि आप सही कंपनी के साथ हो कि नहीं हो, कंपनी का प्रोडक्ट कैसा है, कंपनी कमीशन कैसे दे रही है, कंपनी का जो ओनर है वो कैसा है, राइट। क्योंकि अगर आपको कंपनी के बारे में ही नॉलेज नहीं होगी कि कंपनी आपकी क्या है तो आप नहीं बता पाओगे उनको, राइट। तो आपको कंपनी की नॉलेज लेनी है, कंपनी आपकी कब बनी, क्या क्या उसके एथिक्स हैं, क्या क्या सर्टिफिकेट्स हैं, गवर्नमेंट के कैसे हैं, ये चीज़ें आपको क्लियर होना चाहिए। इससे आपका कॉन्फिडेंस और ज़्यादा बढ़ता है। दूसरी चीज़, आपको राइट प्रोग्राम चूज़ करना है कि आपको कमीशन कितना दिया जा रहा है और वैल्यू कितनी है उस कोर्स की, और जो क्योंकि आप ई लर्निंग प्लेटफॉर्म पे करते हो, डिजिटल प्रोडक्ट रहते हैं आपके, राइट। तो आपको ये देखना है कि उसकी वैल्यू कितनी है, क्या वो वैल्यू फॉर मनी है कि नहीं है। अब जो ये हमारा प्रोग्राम है दो हज़ार रुपये का है, मैं आपको ये बात बोलूँगा, दो हज़ार रुपये के हिसाब से इतनी ज़्यादा वैल्यू है ना उस कोर्स की। जब मैंने पहली बार जाना था, मैंने बिना कुछ सोचे समझे उसको परचेज कर लिया था, राइट, क्योंकि मुझे पता है उसकी वैल्यू ज़्यादा है। तो आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि आपके कोर्स की वैल्यू है उतनी कि नहीं है। दूसरी चीज़, आपको कमीशन कितना दिया जा रहा है, राइट। जब मैंने इस प्लेटफॉर्म को समझा तो मुझे बहुत ज़्यादा कमीशन दिया जा रहा था, इनफैक्ट नाइन्टी परसेंट तक कमीशन हमें मिल रहा था इससे, तो ये बहुत अच्छी चीज़ थी। तीसरी चीज़, आपको कैसा पे आउट चाहिए, आप हफ्ते का पे आउट चाहते हो, आप महीने का पे आउट चाहते हो, या आप दिन का पे आउट चाहते हो कि आपको पर डे पे आउट है। क्योंकि जो मेरे प्रेफरेंस थी, मुझे हफ्ते का भी पे आउट अच्छा लगता है और मुझे दिन का पे आउट भी अच्छा लगता है। तो इस प्लेटफॉर्म में मुझे दिन का प्ले दिन का पे आउट मिल रहा था कि आपने जो भी काम करा रात में उसमें आपका अमाउंट क्रेडिट कर दिया जाता है। तो ये कुछ आपकी चीज़ें हैं जो आप चाहते हो कि आपको प्रोवाइड हो, और अगर वो सारी चीज़ें आपको मिलती हैं तो आपका जो बिलीफ सिस्टम है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अब दूसरा बिलीफ सिस्टम क्या है, सबसे पहला बिलीफ सिस्टम तो हमें क्लियर हो गया कि हमें कंपनी के बारे में जानना है, हमें प्रोडक्ट के बारे में जानना है, हमें प्रोडक्ट देखना है, कई लोग प्रोडक्ट देखते भी नहीं और वो सीधा सेलिंग स्टार्ट कर देते हैं कि भाई मैंने ये चीज़ स्टार्ट करी तू भी कर ले, मैंने ये चीज़ स्टार्ट करी तू भी कर ले। उनसे पूछ ले भाई कोर्स में क्या है, बताती नहीं भाई मैंने कोर्स नहीं देखा पर मैंने स्टार्ट कर दिया, एक दिन होता नहीं दूसरे दिन सेलिंग स्टार्ट कर देते हैं। भाई ऐसे नहीं चलने वाला काम, आपको सीखना पड़ेगा, आपको कोर्स देखना पड़ेगा, है ना। तो यार कोर्स देखना स्टार्ट कर दो। बाकी हाँ, अब बिलीव दूसरा किस चीज़ में, आपको खुद के ऊपर भरोसा होना चाहिए। कई लोग मुझे ऐसे मिलते हैं कि सर मैं ये कर पाऊंगा क्या, सर मैंने स्टार्ट तो कर दिया, सर मुझसे हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा। यार देखो एकदम क्लियर करते चलते, एक बात बताओ, जो आपकी कंपनी में अर्न कर रहे हैं लोग, जो कमा रहे हैं पैसे, वो भी इंसान ही हैं, है ना। उनने भी आपके जैसे ही स्टार्ट करा है, दो हज़ार रुपये से आपने स्टार्ट करा, दो हज़ार रुपये से उनने स्टार्ट करा होगा, हो सकता है उन्हें ज़्यादा वाले पैकेज से करा हो, राइट, या आपने ज़्यादा वाले पैकेज पर सेम करा ना, दोनों स्टेज पे तो सेम ही है ना। अब वो अर्न कर रहे हैं, आप नहीं कर रहे, तो इसमें गलती किसकी है, आपकी कि उनकी? अ-, अगर वो अर्न कर रहे हैं और आप अर्न नहीं कर रहे हो तो इसमें गलती किसकी है? अब ऑब्वियसली आपकी गलती है। क्यों? क्योंकि उनके पास वो नॉलेज है, उनके पास वो नॉलेज है कि उन्हें सेलिंग कैसे करनी है, उन्हें किनसे कनेक्ट करना है। आपके पास वो नॉलेज नहीं है, तो आपको वो नॉलेज लेनी पड़ेगी भाई, राइट। अब एक बात बताओ, जो नॉलेज उनके पास है वही नॉलेज अगर आपके पास आ जाए तो क्या लगता है आप कर पाओगे, नहीं कर पाओगे? ऑब्वियसली आप कर पाओगे, राइट। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि सीखना बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको सेलिंग आनी चाहिए, आप सेलिंग सीखना पड़ेगा, आपको कम्युनिकेशन स्किल पे काम करना पड़ेगा, है ना। तो जब आप ये सारी चीज़ें करोगे तो आपकी डेफिनेटली सेलिंग निकलने वाली है। और आपको खुद के ऊपर बिलीफ होना चाहिए कि मैं जब सीखूंगा, मैं समझूंगा, मैं इस चीज़ को स्टार्ट करूंगा, मैं डेफिनेटली इससे अर्निंग करूंगा और मुझे इतना खुद पे भरोसा है कि मैं अर्निंग इससे कर ही लूंगा, क्योंकि अगर बाकी लोग कर रहे हैं तो मैं भी कर सकता हूँ, राइट। तो ये बिलीफ आपके अंदर होना चाहिए कि मैं कर लूंगा, मुझे थोड़ा समय लगेगा। सबका अपना अपना टाइम आता है, किसी का जल्दी आ जाता है, किसी का लेट आता है, पर आपका टाइम आएगा ज़रूर यहाँ पर, राइट। तो आपको सीखना है। और देखो बात यह है कि हमें डिले भी ज़्यादा नहीं करना कि हम बहुत ज़्यादा वेट करें, हमें अपनी रफ्तार बढ़ानी है काम करने की। अगर आप दो घंटे सीखते हो, यार अब मैं तो यही बोलता हूँ, जो affiliate marketing में आपके जो अर्नर है ना, जो कमा रहे हैं यहाँ पे पैसे, आप उनसे पूछना, उनका पता भी नहीं चलता कि सुबह से लेकर रात कब हो जाती है, पूरा दिन कब निकल जाता है। वो इतनी मेहनत करते हैं। आपको लगता होगा कि वो मेहनत नहीं करते, भाई बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, राइट। पर सीखता है ना वो इंसान, वो मेहनत करता है, उसे पता है उसके ड्रीम्स क्या हैं, उसके ड्रीम्स उसे भगाते हैं, राइट। तो आपको बिलीव रखना है खुद के ऊपर, और जब भरोसे से करोगे कि मुझे सीखना है, सीख के मैं करूंगा, डेफिनेटली मेरी सेलिंग निकलेगी। देखो यार, जो मैं चीज़ें बता रहा हूँ ना, आप जो लीडर्स को ग्रुप से नंबर निकाल निकाल के मैसेज करते हो कि सर मुझे थोड़ा आइडिया दे दो, सर मुझे कुछ बता दो, कुछ नहीं होने वाला भाई इससे। वो जो मैं बता रहा हूँ वो उससे ज़्यादा बता ही नहीं पाएगा आपको, राइट। और वो क्या, वो क्या बताएगा, क्योंकि वो खुद इसी चीज़ पे काम कर रहे हैं ना यार। तो इससे कुछ भी नहीं होने वाला कि आप लीडर्स के नंबर निकाल निकाल के उन्हें मैसेज करोगे, आप जानोगे कि भाई आप कैसे कर रहे हो, मुझे बता दो कुछ सीक्रेट, कोई ट्रिक नहीं है इसकी, राइट। कई लोग आपको कोर्स दे देंगे कुछ कि भाई तुम ये मुझसे परचेज कर लो, बट वो भी काम करते हैं, पर मैं ये नहीं बोल रहा, पर आपको यही चीज़ें करनी है यहाँ पर भी। लर्निंग हर चीज़ में इंपॉर्टेंट है, राइट। तो सेल्फ बिलीफ बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ, मैं इसी में तीसरी चीज़ ऐड करूंगा, आपको अपनी लिस्ट बनानी है, आपको अपनी ड्रीम लिस्ट बनानी है, आपको टारगेट बनाने हैं। मैं बोलता हूँ गोल्स बनाने हैं आपको। मैंने गोल लिया था कि यार मुझे सत्तर हज़ार का लैपटॉप लेना है, मुझे पचहत्तर हज़ार का लैपटॉप लेना है, जनवरी के महीने में ही लेना है, क्योंकि मेरा बर्थडे मंथ भी था वो, राइट। अब मुझे नहीं पता था कैसे करना, बस मैंने टारगेट लिख लिया था। मुझे पता था मुझे इतना अमाउंट करना है, इस अमाउंट को पाने के लिए मुझे क्या-क्या करना पड़ेगा, मुझे कितने लोग चाहिए इस अमाउंट के लिए, उसके लिए कितनी रिक्रूटिंग लगेंगी, मुझे कितने लोगों से बात करना पड़ेगा। मैंने एकदम फिक्स करा, राइट। फिर मैं करता रहा करता रहा, उस पर मैंने काम करना स्टार्ट करा। और आप देख सकते हो इंस्टाग्राम पे जाके, ये रही प्रोफाइल, आप यहाँ से देख सकते हो कि मैंने लैपटॉप फाइनली परचेज कर लिया था सेवेंटी फाइव थाउजेंड का, राइट। तो यार ये चीज़ें हैं कि आप भी कर सकते हो, पर आपको टारगेट तो सेट करना पड़ेगा ना यार। तो इस तरीके से आप करो। तीसरी चीज़ मैं बोलूँगा जो बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप इस चीज़ पे काम नहीं करते हो यार तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी आपको। इस चीज़ पे तो आपको काम करना स्टार्ट करना ही है। जानना चाहते हो क्या है? चलो ठीक है। वैल्यू, आप क्या वैल्यू दे रहे हो लोगों को, ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, राइट। वैल्यू किस प्रकार से, अगर सामने वाला आपके साथ कनेक्ट होता है, मान के चलो आपने affiliate marketing आज स्टार्ट कर दिया, बिगनर हो, आपको कुछ भी नहीं पता, दूसरे दिन आपके साथ किसी इंसान ने स्टार्ट भी कर दिया, आप उसे क्या गाइड करने वाले हो, आप उसे क्या बताओगे कैसे करना है, आप उसे क्या, वो आपके साथ सिक्योर है क्या, आपके साथ उसका फ्यूचर आगे जा रहा है क्या, आप उसे गाइड कर पा रहे हो? नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पर ये चीज़ हो जाएगी कि आप उसे गाइड ही नहीं कर रहे ना भाई, तो आपको उसे इतना वैल्यू बनना है आपको कि आप उसे गाइड कर पाओ, इसलिए आपको नॉलेज होना ज़रूरी है, राइट। क्योंकि जब सामने वाला आपके साथ स्टार्ट करता है तो उसके भी कुछ सपने होते हैं कि भाई मुझे ये इंसान गाइड करेगा। देखो यार, मैं ये नहीं बोल रहा सभी आप, अगर आप अच्छे लीडर हो, मुझे पता है आप गाइड करते होगे लोगों को, बट अगर आप बताते हो वो नहीं करते इंप्लीमेंट, आप उनसे बोलते हो कि भाई आपको दिन में दस लोगों से बात करनी है, आपको बीस लोगों से कनेक्ट करना है, वो नहीं करते और एट the end पे बोलते मेरी सेल नहीं निकल रही, मैं कैसे करूँ, मुझे ये समझ नहीं आ रहा। यार एक्सक्यूज़ देने से कुछ भी नहीं होने, होने वाला। जो ये एक्सक्यूज़ देते हैं मैं उनसे ये बात बोल रहा हूँ, कुछ नहीं होने वाला इस चीज़ से, राइट। क्योंकि मैं अपनी अपलाइन से बोल सकता हूँ, जिनके थ्रू मैं एफिलिएट में आया, मैं उनसे बोल सकता हूँ मेरी सेलिंग नहीं निकल रही, वो क्या करेगा इंसान, आपको खुद की सेल थोड़ी दे सकता है यार, उसने मेहनत करी उस सेल को लाने के लिए। तो वैल्यू आप क्या दे रहे हो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब वैल्यू किस प्रकार से आप दे सकते हो, आप अपने फेसबुक पे अपनी वीडियोस बना सकते हो। यार मैं तो वीडियो को सबसे अच्छा बोलता हूँ, वीडियो मार्केटिंग कर सकते हो अगर आप मार्केटर हो, और अगर आप वीडियो नहीं बना रहे हो अभी तक तो यार क्या कर रहे हो, वीडियो बनाना स्टार्ट करो भाई, है ना। तो वीडियो बनाना स्टार्ट करो और हाँ, आप वैल्यू क्या दे रहे हो, है ना, तो वैल्यू आप वीडियो के थ्रू दो, आप उनकी लाइफ में क्या हेल्प कर सकते हो, उनकी किस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपके पास है, आपका कोर्स, आपका जो कोर्स है वो उनकी किस तरीके से हेल्प करने वाला है। यार देखो वैल्यू किस प्रकार से, मुझे पता है जो मेरा कोर्स है उसकी बहुत वैल्यू है, राइट। जो हम कोर्स प्रोवाइड करा रहे हैं उसकी बहुत वैल्यू है, लिटरली उस कोर्स से उसकी लाइफ में चेंजेस आ सकते हैं, राइट। पर कई लोगों को यहाँ पर खुद पे ही भरोसा नहीं होता कि भाई मैं ये कोर्स बेचूंगा किसे, मैं लेगा कौन मुझसे ये कोर्स, खरीदेगा कौन मुझसे ये कोर्स। भाई अगर आपका पर्सनल ब्रांड होगा ना तो एक बनियान अगर कोई नॉर्मल इंसान पहनता है ना उसकी कोई वैल्यू नहीं होती, पर वही बनियान अगर सलमान भाई पहन लेते हैं ना, सलमान खान सर पहन लेते हैं, तो उस बनियान की कीमत बढ़ जाती है। क्यों? पर्सनल ब्रांडिंग, पर्सनल ब्रांडिंग, उनका पर्सनल ब्रांड है क्योंकि, राइट। तो आप अपने पर्सनल ब्रांड पे काम करना स्टार्ट तो करो। अगर आपका पर्सनल ब्रांड अच्छा रहेगा तो लोग डेफिनेटली आपसे खरीदेंगे। वो तो मैं तो एक टाइम पे ये भी कहता हूँ कि लोग पूछेंगे भी नहीं कोर्स में क्या है, वो आपको देख के उस चीज़ को स्टार्ट कर देंगे, राइट। आपके पास सारे प्लेटफॉर्म है, आपके पास इंस्टाग्राम है, आपके पास यूट्यूब है, आपके पास फेसबुक है, और भी बहुत सारे प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप अपने आप को मार्केट कर सकते हो, लोग आपसे पूछेंगे, राइट। ये हो गई वैल्यू। दूसरी चीज़, आपके पास इनिशियली अगर कोई चेक्स नहीं है दिखाने को तो आप अपनी टीम के दिखाओ ना यार, आप स्टेटस पे अपने टीम के अर्निंग लगाओ। अब मैं यहाँ पे कुछ बोलूंगा कि टीम की अर्निंग ऐसी नहीं कि आप अर्निंग ही अर्निंग भर दो स्टेटस पे, लोग देखना बंद कर देंगे, राइट। आपको स्टेटस इस प्रकार से लगाना है कि आप कुछ वैल्यू भी दो। अगर आप स्टेटस लगा रहे हो तो कुछ वैल्यू दो, फिर स्टेटस लगा रहे हो तो कुछ वैल्यू दो। कई लोग तो स्टेटस स्टेटस ही भर देते हैं। देखो पैसे के पीछे डेस्परेटली मत भागो, है ना, उतनी वैल्यू का बन जाओ, आपके पास उतना पैसा आ जाएगा। जैसे मैंने बोला अपनी वैल्यू देखनी है, बैंक बैलेंस चेक कर लो, अगर बढ़ानी है तो अपनी वैल्यू बढ़ाओ, बैंक बैलेंस ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा। क्लियर है? अब आप बोलते हो इनिशियली मेरे पास लोग कहाँ से आएंगे, राइट। ये चीज़ बहुत कॉमन क्वेश्चन है यार। मैं आपको कुछ चीज़ें बोलता हूँ, मैं आपको इनिशियली आपके 20 लोग तो आपके आसपास ही रहेंगे, 10 लोग तो आपके आसपास ही रहेंगे, नहीं मिलते तो भाई कॉलोनी के 3 लोग ले लो, 3 लोग स्कूल के ले लो, 3 लोग कॉलेज के ले लो। आपके पास लोग हैं, आप ढूंढना नहीं चाहते। आपके इनिशियली जो आपकी सेलिंग होती है, आप अपने नोन लोगों को तो बताओ जिनको आप जानते हो, उनके साथ आपकी अपॉर्चुनिटी शेयर तो करो। अगर आप उनको बताओगे ही नहीं तो कैसे पता चलेगा? देखो लॉ ऑफ एवरेज हर जगह काम करेगा। बहुत बहुत चूतिए इंसान है भाई दुनिया में, मैं तो ये कहता हूँ, राइट। अगर आप इतनी, अगर आप अपनी अर्निंग डाल रहे हो तो आप कई लोग पूछेंगे कि भाई आप क्या कर रहे हो, राइट। पर कई लोग इतनी अर्निंग देखने के बाद भी तुमसे नहीं बोल रहे तो यार उनका कुछ नहीं होने वाला, वो कुछ नहीं करेंगे। अगर इतनी अर्निंग देखने के बाद वो स्टार्ट नहीं कर रहे तो यार वो कुछ नहीं करने वाले, वो सिर्फ आपको नीचे ढकेलने आए कि भाई तूने कितने कमा लिए ये तो बता, तेरी कितनी अर्निंग हो गई। इस तरीके से वो आपको क्वेश्चन करने वाले हैं, राइट। तो पहले आप अपने नोन लोगों के साथ शेयर करो इस अपॉर्चुनिटी को। जब आपकी अर्निंग बढ़ेगी उनके थ्रू, जब वो स्टार्ट करेंगे आपकी अर्निंग ऑब्वियसली बढ़ेगी। अब जब उस अर्निंग को बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी, जब आप उस अर्निंग को दिखाओगे तो आपके पास और लोग आएंगे कि आपने इतना पैसा कैसे कमाया, राइट। जैसे मैंने जब स्टार्ट करा तो मैंने मैंने अपलाइन को देखा कि आपने कैसे कमाया, मुझे बताओ। तो इस तरीके से ये चीज़ें होती हैं।
है ना। तो ये है कि आपको शेयर करना है, आपको सोचना नहीं है, आपके पास एक प्रोडक्ट है, आपको सबको बताना है। बताने से पहले सोचो मत कि मेरे पास ये प्रोडक्ट है, वो लेगा नहीं लेगा, इससे मैं फ़र्क नहीं पड़ता। फ़र्क इससे पड़ता है कि हमें बस बताना है, वो खरीदे ना खरीदे उसकी चॉइस है भाई। अगर वो आपके साथ स्टार्ट करता है वो उसकी चॉइस है, वो नहीं करता उसकी चॉइस है। अब यहाँ पर जब कोई कोई लोग आपको डिमोटिवेट करते हैं, मना करते हैं, आप उन्हें पीछे क्यों पड़ जाते हो कि नहीं भाई आप गलत हो? आप छोड़ो ना यार, ये बिजनेस मनाने का बिजनेस थोड़ी है, ये इंप्रेस करने का बिजनेस है। आपको इंप्रेस करना है सामने वाले को, वो हो जाए कि यार मुझे भी इसकी तरह बिजनेस करना है, राइट। तो थोड़ा प्रोफेशनली इस बिजनेस को आपको करना है, ठीक है। सर ये कुछ चीज़ें हैं कि आपको वैल्यू प्रोवाइड करना स्टार्ट करो। कुछ भी आप क्या वैल्यू दे रहे हो सामने वाले को, ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। आप उसकी लाइफ में क्या चेंजेस ला रहे हो, कैसे मदद कर रहे हो आप उसकी। अब देखो, अगर आपके साथ कई लोग स्टार्ट करते हैं, आप उन्हें गाइड भी करते हो तब भी उनकी अर्निंग नहीं होती, तो देखो सिंपल सी बात है, वो एक्शन नहीं ले रहे हैं। अगर आप, अगर जो वीडियो देख रहा है, अगर वो अर्निंग कर रहा है, ये बात आपको पता है कि आप मेहनत करते हो, आप कमा रहे हो, राइट। वो मेहनत नहीं कर रहा है, भले आप कितना ही गाइड कर लो। यार मैं तो अगर इंसान को खाना परोस के तक दे दूँ ना, अगर वो खुद से नहीं खाएगा तो कोई नहीं खिला सकता। आपको पुशअप लगा के दिखा सकता हूँ, लगाने आपको ही पड़ेंगे मेरे भाई, है ना। तो जो लोग आपसे कहते हैं कि मैं आपको सेल, मैं अपनी सेल, मैं आपको, मेरे पास जो सेल आएगी मैं आपको दे दूंगा, फिफ्टी फिफ्टी कर लेंगे या आधे से स्टार्ट कर लो, ये सब मत करो भाई, कोई मतलब नहीं है इस चीज़ को करने का, है ना। अगर आप हेल्प कर रहे हो तो वो अलग चीज़ है, बट इस तरीके से मत करो इस बिजनेस को। बी प्रोफेशनल, अच्छे से का साथ काम करो, एथिक्स के साथ काम करो। तो यार एक सेल नहीं निकलेगी, पहली सेल में आने के बाद आपको जो बूस्टअप मिलने वाला है ना, और उसके बाद जो दूसरी, तीसरी, दस, पचास, सौ सेलें निकलेंगी आपकी, है ना। दिन के आप हज़ार नहीं, अब दिन के दस दस हज़ार उठाने वाले हो एक टाइम पर, बट उतना वैल्यूएबल बनो, है ना यार। तो यार बस ये थी कुछ चीज़ें। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। काफ़ी मेहनत लगी इस वीडियो को बनाने में, मेरा अभी तक का जो एक्सपीरियंस रहा है। और भी चीज़ें हैं, मैं और भी चीज़ें पूरी वीडियो नहीं बता सकता क्योंकि काफ़ी लंबी वीडियो हो जाएगी। ये वीडियो में भी आधे घंटे समथिंग की बन चुकी होगी, है ना। तो मैं और भी वीडियो बनाऊंगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है कमेंट सेक्शन में मुझे बताना ज़रूर क्या पार्ट आपको अच्छा लगा, कौन सा पॉइंट अच्छा लगा। और हाँ यार, कुछ चीज़ें हैं, आपको कई लोग डिमोटिवेट करने का प्रयास करेंगे। आप जब अर्निंग करोगे तब भी आपको वो गिराएंगे, तब भी वो आपको बोलेंगे कि भाई ये वो। देखो यार, भारत में बहुत अजीब अजीब लोग हैं। अगर अच्छे लोग हैं तो बुरे लोग भी हैं, समझदार लोग हैं तो चूतिए लोग भी हैं भाई। ये मैं एकदम फ्रैंकली कह रहा हूँ आपसे। तो आपको उनके चक्कर में खुद डिमोरलाइज नहीं होना है, है ना, कि यार उसने मुझे ऐसा बोल दिया अब मैं क्या करूँ, ये वो नहीं करना है, है ना। आपको अपने काम पे फोकस करना है, आपको खुद पे भरोसा करना है और काम करते हुए चलते चलना है मेरे भाई। दूसरी चीज़, कम्युनिकेशन स्किल पे काम करना चालू कर देना यार। कम्युनिकेशन स्किल बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मैं कहता हूँ, अगर आप मुझसे कॉल पे बात करते हो तो मैं आपको थोड़ा बहुत तो पसंद आ ही जाऊंगा यार। क्यों? क्योंकि मैंने कम्युनिकेशन स्किल सीखा है, मुझे सिखाया गया है। आपको पर्सनल ब्रांडिंग कैसे बनानी है वो कोर्स के अंदर आपको बताई गई है। आप देखना स्टार्ट तो करो, सीखना स्टार्ट तो करो, क्यों नहीं कर पाओगे आप, राइट। तो यार कम्युनिकेशन स्किल भी स्टार्ट करो। अगर आप स्टार्ट करना चाहते हो इस बिजनेस को तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, वहाँ से आप स्टार्ट कीजिए। उसके नीचे मेरा व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, वहाँ पे आप मुझे पेमेंट का स्क्रीनशॉट भेज देना। उसके बाद हमारी कॉलिंग पे बात होगी, मैं आपको बताऊंगा आपकी टारगेटेड ऑडियंस कौन है, आपको कैसे काम करना है, और भी बाकी चीज़ें जो इस वीडियो में मैंने नहीं बताई हैं वो मैं आपको और बताऊंगा। और भी मैं फ्यूचर में वीडियो लाने वाला हूँ, तो यार सब्सक्राइब कर लेना चैनल को। यार देखो सब्सक्राइब तो करके जाना चैनल को, बड़ी मेहनत लगी इस वीडियो को बनाने में, ठीक है। और लाइक कर देना, अपनी टीम के साथ इस वीडियो को शेयर करो, है ना, अपनी टीम के साथ शेयर करो। हो सकता है इस वीडियो को मैं अनलिस्टेड रख दूँ, हो सकता है पब्लिकली ना अपलोड करूँ मैं, अब वो देखा जाएगा सिचुएशन पे। तो यार अगर आपके तक ये वीडियो आई है तो काफ़ी लगी हो यार, ठीक है। और भाई ऑल द बेस्ट. कुछ भी क्वेश्चन है, अगर आपकी कोई प्रॉब्लम आ रही है बिजनेस करने में या कुछ भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना या आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर देना, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। और अगर आप स्टार्ट करना चाहते हो तो मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना, ठीक है भाई। और ऑल द बेस्ट यार, अच्छे से बिजनेस करो और लेट्स बिकम सक्सेसफुल टुगेदर। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।